हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। आज यहां पर आप लोग सीखने वाले बच्चों कि आप अपने प्रिंसिपल को एप्लीकेशन लिखो जिसमें आपको कुछ बुक्स चाहिए पुस्तकालय से, अर्थात बुक बैंक से। बुक बैंक मतलब होता है पुस्तकालय, ठीक है ना। मतलब आपको कुछ बुक चाहिए। अब बुक क्यों चाहिए? क्योंकि आपके पास बुक नहीं है। आपके पास बुक क्यों नहीं है? क्योंकि मान लीजिए कंडीशन बताना पड़ेगा ना कि हमारे पास पैसे नहीं है। और पैसे क्यों नहीं है? क्योंकि हमारे पिताजी गरीब हैं, ठीक है। कुछ भी कारण बताना, लेकिन सबसे ज़्यादा यही कारण बताना है। बाकी आपके पिताजी यदि कोई जॉब में है, कोई गवर्नमेंट टीचर है, तो फिर आपको वहाँ पे कारण नहीं बन पाएगा, क्योंकि आपके पास पैसे हैं और पैसे हैं तो बुक्स ले सकते हो। लेकिन यहाँ पर ये आपका बच्चों फॉर्मल लेटर कहलाता है। फॉर्मल लेटर में क्या होता है? सब्जेक्ट लिखा जाता है। फॉर्मल लेटर कहलाता क्या है? जब किसी आप कार्यालय में एक आवेदन पत्र दे रहे हो, यानी एप्लीकेशन या आवेदन पत्र किसी कार्यालय में दे रहे हो, कार्यालय में जैसे मान लीजिए प्राचार्य जी का कार्यालय, प्राचार्य जी को दे रहे हो, जिलाधीश महोदय को दे रहे हो, एसडीएम साहब को दे रहे हो, किसी सेक्रेटरी या सचिव को दे रहे हो, पोस्टमैन को दे रहे हो, मतलब पोस्ट मास्टर बोलेंगे हम, या कि जिला शिक्षा अधिकारी को दे रहे हो, किसी को भी दे रहे हो, तो कार्यालय के अंतर्गत यदि आप दे रहे हो, कार्यालयीन पत्र कहलाता है वो, ठीक है, तो वो आपका फॉर्मल लेटर कहलाता है। फॉर्मल लेटर में हमेशा सब्जेक्ट लिखा करते हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन आएगा बच्चों, write an application to the principal of your school requesting him to grant you some books since you can not buy them. मतलब आपको कुछ बुक्स चाहिए जिसमें आप कुछ खरीद नहीं सकते हैं। क्वेश्चन बच्चे यही नहीं समझ पाते कि पूछा क्या है। तो यहां पर देखिए ना, some books since you can not buy them, मतलब आपको बुक्स चाहिए। अब यहां पे लिखते समय ध्यान ये रखना है कि जब भी बच्चों आप लोग लिखें तो ये क्रम आपका, जैसे मैं यहाँ पे सीक्वेंस आपको दिखा रहा हूं उसी क्रम में लिखना है। To the principal government higher secondary school, ठीक है, आपका हो जाएगा यहाँ पे जिला का नाम लिख दें, एच सी एच, जो भी आपका जिला हो बच्चों वो जिला का नाम लिख करके यहाँ पर एम पी लिख दें। तो यहाँ पर दो बार स्कूल लिखा है, इसके लिए आप इसको काट देना, ठीक है। To the principal government higher secondary school MP, और यहाँ पर आप मान लीजिए जिला का नाम लिखना चाहते हैं तो जिला का नाम, जैसे मैं लिखता हूँ रीवा या सतना लिखता हूँ तो यहाँ पे आप सतना लिख दिए, ठीक है, जो भी आपका जिला हो लिख सकते हैं। या कि आप इसके जगह यहाँ पर जैसे मान लीजिए स्कूल है, यहाँ पे मैं काट नहीं रहा हूँ बच्चों, लेकिन जैसे स्कूल है ना, to the principal government higher secondary school, ठीक है, सतना एमपी, आप जिस भी जिला से हैं वो जिला लिख सकते हैं। सब्जेक्ट में क्या लिखना है, an application for book bank, मतलब हमें बुक बैंक के लिए एक आवेदन पत्र दे रहे हैं। अब आप जब भी कार्यालय के लिए लेंगे, ले, मतलब आवेदन पत्र लिखेंगे, लेटर या एप्लीकेशन लिखेंगे, तो यहाँ पर रिस्पेक्टेड सर लिखेंगे, क्योंकि अपने से बड़े हैं ना। रिस्पेक्टेड सर में क्या लिखेंगे, देखिए I beg to say that, मैं कुछ कहना चाहता हूं। I am a student of your school, मैं एक विद्यार्थी हूं आपके स्कूल का। I am studying in class twelfth, मैं कक्षा बारह में पढ़ रहा हूं। My father is a poor man, मेरे पिताजी बहुत ही गरीब हैं। He is a farmer, क्योंकि वो किसान है। I am unable to buy the following book, मतलब मेरे, अ, सब्जेक्ट में जो जो कहने का मतलब बुक्स लग रहे हैं बच्चों, यानी साइंस जैसे सब्जेक्ट है आपका, साइंस है तो उसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी जो भी लग रहा है, तो जो भी फॉलोइंग बुक्स हैं उसमें उनको मैं नहीं खरीद सकता हूं। देखो ना, I am unable, unable मतलब अयोग्य हूं, टू बाय मतलब खरीदने के लिए, द फॉलोइंग बुक्स, जो मुझे बुक्स लग रहे हैं उसके लिए मैं अनेबल हूं, नहीं खरीद सकता। So I requested you, so I requested you मतलब आपसे मैं विनम्र निवेदन करता हूं, प्रार्थना कर रहा हूं, please give some books from book bank, मतलब बुक बैंक से मुझे बुक देने की महान कृपा की जाए। तो यहां पर सो आई रिक्वेस्ट मतलब मैं आपसे आग्रह कर रहा हूं, you please give me some books, कृपा करके मुझे किताब दें कुछ, कहां से, फ्रॉम बुक बैंक से, यानी पुस्तकालय से। फिर लास्ट में लिखना है thanking you your student, name आपका अमित पटेल, क्लास ट्वेल्थ है, तो यहाँ पर जैसे आप स्टार्टिंग में ही ट्वेल्थ बताए हैं तो यहाँ पर भी आप ट्वेल्थ लिख दें, ठीक है, कि आप ट्वेल्थ के हैं तो ट्वेल्थ, ठीक। और फिर डेट, डेट आप यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हो, जैसे मैं कहा एक्स वाई और जेड, या इसका मतलब है आप कोई भी डेट डाल सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया आपका कि भाई आप अपने प्राचार्य जी को एक क्या दो, एक एप्लीकेशन दो, है ना, टू द प्रिंसिपल, ठीक है, to the principal government higher secondary school Satna, Rewa, Bhopal, Jabalpur, कुछ भी लिख सकते हैं क्योंकि क्वेश्चन में कोई एड्रेस दिया नहीं है। सब्जेक्ट में आपको लिखना an application for book bank, ठीक। Respected sir, I beg to say that, सभी कोई भी आप लिखते हैं अपने से बड़े को तो I beg to say that जो भी कहना चाहना है, है ना। जैसे आप टीसी लिखते हैं, एसएलसी लिखते हैं, या आपका जैसे सीसी है, सब में लिखना पड़ता है। I beg to say that I am a student of your school, I am studying in class twelfth, ठीक है। तो ये चीज आप कॉमन है। अब फिर आपको कारण बताना है कि my father is a poor man, मेरे पिताजी बहुत ही गरीब हैं। क्यों? क्योंकि वो एक फार्मर है, किसान है, इसलिए मैं अनेबल हूं, मैं खरीद नहीं सकता हूं। क्या? To buy the following books, जो मुझे बुक्स लग रहे हैं उसे मैं नहीं खरीद, खरीद सकता। सो आई रिक्वेस्ट, मैं आपसे आग्रह करता हूं कि यू प्लीज गिव मी, कृपा करके मुझे देने कष्ट करें, क्या? कुछ बुक्स, कहां से? पुस्तकालय से। थैंकिंग यू, धन्यवाद, योर स्टूडेंट, आपका विद्यार्थी। अब विद्यार्थी का नाम तो है नहीं तो कोई भी नाम दे सकते हैं, अमित पटेल तो अमित हो जाए, क्लास ट्वेल्थ, डेट आपका एक्स वाई जेड। इस तरीके से आप लोग लिख लेना बच्चों, और जो भी डाउट हो तो बताइएगा, आपके लिए वीडियोज बिल्कुल आते रहेंगे। चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। जय हिंद, वंदे मातरम।